आज की वीडियो में मैं अपनी चछत से पालक की हार्वेस्टिंग करने वाली हैं जो कि मैंने प्लांटर में लगाए हुए हैं और काफी अच्छी इसकी ग्रोध है और इस पैसे मैं एक बार एक दो बार और हार्वेस्ट कर चुकी हूँ तो आज मैं आप लोगों के शाद शेयर यही करूँगे कि आखे इच्छत से हम पालक कितना हार्वेस्ट कर सकते हैं मैंने सिफ दो ही प्लांटर में लगाया हुआ है एक क्यारी टाइप बहुत जादा बड़े प्लांटर नहीं है और छोटा सा प्लांटर में और वीडियो स्टार्ट करने से पहली अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा आए है तो प्लीस चैनल को सिश्क्राइब जरूर कर ल इसलिए मैंने थोड़ी सी मैथी लगाई हुई है क्योंकि मिक्स वेस बिना मैथी की अच्छा नहीं लगता है और इस टाइम आप ग्रीन मैथी यूज़ कर सकते हो तो पहले हम सब थोड़ी सी मैथी हावेस्ट कर लेते हैं उसके बाद हम करेंगे पालक की हावेस्टिंग तो यह मेरा पालक है तो मैंने मैथी की हावेस्टिंग कर ली है वो कितनी हुई है मैं बाद में दिखाऊंगी कि आखिर मैंने मैथी कितना हावेस्ट किया है और यह है पालक तो फिर मैं तब तक पालक की हावेस्टिंग कर लेती हूँ और मैं वैसे चाहती तो इसको कट भी कर करने के concert करेंगे कड करने से उतनी अच्igation नहीं होती है अगर उसमें से हम तोड लेते हैं já तो पालक फिर जल्दी ग्रोथ करने लगता है क्योंकि उनकी छोटी चोटी छोटी लीफ होती है वो फिर से ग्रोथ हो जाती है उनकी और जल्दी हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाता है तो आप वीडियो को मेरे को लास तक जरूर वाच कीजिए और और नेक्स्ट देखते हैं कितने दुनों में फिर से पालक हार्वेस्टिंग पर आता है इस तरीके से तोड़ने पर तो वो भी आपको पता चल जाएगा तो इसमें से जो मेरी बड़ी बड़ी पत्तियां हैं वह ही हार्वेस्ट कर लूंगी क्योंकि उतना भी अगर मैं छोटी छोटी पत्तियां वह जल्दी से ग्रोथ हो जाएंगी तो चलिए करते हैं पालक की हावेस्टिंग तोड़ लेते हैं सारी जो पत्तियां बड़ी बड़ी हैं उनको ही मैं तोड़ूंगी दूसरा प्लांटर है जिसमें से मैं इसमें से भी तोड़ लेती हूं जो काफी बड़ी बड़ी पत्तियां हो गई है और मैं उनको हावेस्ट नहीं कर पाई थी तो सिफ दो प्लांटर में ही मेरा पालक लगा हुआ है और मेरे लिए काफी हो जाता है आप देख रहें कि कितनी बड़ी बड़ी पत्तियां हो गई है तो इसमें से सिर्फ मैं बड़ी बड़ी हटाऊंगी क्योंकि मुझे इतने ज्यादा की जरूरत नहीं है क्योंकि अगर मैं बड़ी बड़ी भी दो प्लांटर में से हटाती क्योंकि काफी अच्छा पालक आप प्लांटर में ग्रोथ कर सकते हो जाती है उनकी और काफी अच्छी हार्वेस्टिंग भी होती है तो आप एक बार इसको जरूर्ट राई कीजिए अभी भी आप इसके सीर्स लगा करके पालक ग्रोथ कर सकते हो फ़ारवरी में तो मैंने जितना मुझे पालक हार्वेस्ट करना था उतना कर लिया है और भी मेरी बेज़ी टेवल लगी हुई है उनको में अभी हार्वेस्ट नहीं करना है तो अभी सिर्फ मैंने पालक और थोड़ी सी मैथी की हार्वेस्टिंग की है तो आप देख सकते हैं कितनी बड़ी केट भर के मेरा पालक निकल आया है जबकि सिर्फ दो प्लांटर में ही लगा हुआ था और अगर आप ज्यादा प्लांटर में लगाते हैं तो तो बहुत ही अच्छी हावेस्टिंग होगी और चलो आपको दिखा देते हैं कि मैथी की हावेस्टिंग कैसे हुई है और यह फ्र यह कैसा लगा हमें कमेंट बोक्स में जरुब बताएगा और चैनल पर नए है तो प्लीज को सिस्क्राइब करना बिल्कुल मंद भीलिएगा और वीडियो को लाइक, जरूर कर देना हुछ को सचे तो वीडियो कोosas कर देना ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के ल रही है ये भी हमें कमेंट करके जरूर बताएएगा